Stock market CRASH होने का काला सच। जी दोस्तों, stock market CRASH होने का काला सच और ये सच जानकर आपके होश उड़ जाएँगे दोस्त। Yes, intraday tech Mumbai M B A B K Singh राष्ट्र के साथ खिलवाड़ करने वाले, stock market में खिलवाड़ करने वाले और इस तरह की बातें करने वाले और भारत सरकार को और भारत के stock market को झूठ को सच बनाने की कोशिश करने वाले की धज्जियाँ ना उड़ा दिया इस वीडियो में। और आप भी कहेंगे कि हाँ सही बोल रहे हैं सर। और अगर आपको लगे समझ में आए तो आप ज़रूर कमेंट कीजिए दोस्तों। चलिए काला सच, काला सच जो कभी सच है ही नहीं, और ये जो आप लाखों लाखों व्यूअर जो देखते हैं उनको मैं एडवाइस दे करता हूँ कि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को तक, भारत के stock market से जुड़े हुए लोगों तक पहुंचाइए, क्योंकि ये बहुत ही खतरनाक स्थिति आई है stock market में अफवाहों की। चलिए काला सच क्या है CRASH होने की, और डॉलर से डॉलर टू रुपीज़ 77 प्लस में जाने के पीछे कारण क्या है, और ये हम उससे पूछना चाहते हैं जो ये अमेरिका के दलाल, अमेरिका के दलाल, अमेरिका के दलाल कुछ stock market में वीडियो बनाते हैं दोस्तों, और अमेरिकी डॉलर लेकर ये वीडियो बनाते हैं और मुंह छुपाकर बनाते हैं। हम तो ऐसे डेली बनाते हैं और मेरा तो हाथ पैर उंगली सब चलते रहता, दिखते रहता है, वही उंगली वही पेंसिल वही ब्लैक बोर्ड सब दिखता है। अमेरिकी के दलाल ने ये चर्चा किया है ऐसी अफवाहों का कि गरीबों को गैस महंगा हो जाएंगे, गरीबों को पेट्रोल डीजल महंगा हो जाएंगे, सब्जी महंगा हो जाएंगे, नमक महंगा हो जाएंगे, यहाँ तक कि माचिस भी महंगा हो जाएंगे। मैं उससे पूछना चाहता हूँ कि जब पैदा हुआ था वो, वो जब पैदा हुआ था तो डॉलर कितना में था, और रुपया कितना में था। अगर वो देखता होगा दोस्तों, उससे पूछिए कि जब वो पैदा हुआ था, जब बोल रहा है कि महंगा हो जाएगा, आम आदमी के जीवन महंगा हो जाएगा, बहुत सारे स्टॉक पे प्रभाव पड़ेगा। अरे उससे पूछना चाहो डॉलर कब था, जब पैदा हुआ था डॉलर कितने में था, रुपया कितना में था, तो उस हिसाब से डॉलर भी बढ़ेगा, रुपया भी बढ़ेगा। और इस तरह की अफवाहों से बचिए। मार्केट क्रैश क्या, उससे पूछिए उस बेवकूफ़ से जो बोल रहा है कि आम जीवन अस्त व्यस्त हो जाएगा। अरे राष्ट्र के द्रोहियों, राष्ट्रद्रोहियों और पैसा कमीशन चंदा लेकर वीडियो बनाने वाले, तुमकी तुम्हारी तो धज्जियाँ उड़ा देंगे हम इस वीडियो में। दोस्तों आप जान लीजिए कि काला सच क्या है। stock market CRASH होने के पीछे इस वक्त से, इस चीज़ से क्या मतलब कि सब्जी महंगा हो जाएगा। stock market में CRASH होगा तो सब्जी महंगा हो जाएगा, तेल डीजल महंगा हो जाएगा। और ये डॉलर रुपीज़ की बात कर रहा है, उससे पूछिए कि ये उस टाइम में जो गैस की बात करता है, वो टाइम में जब ये सरकार थी कांग्रेस की, उस समय चार सौ रुपया का सिलेंडर प्राइस तो था चार सौ रुपया, लेकिन किसको मिलता था किसको नहीं मिलता था वो हम अच्छी तरह जानते हैं। और यही चार सौ का सिलेंडर एक हज़ार में लेना पड़ता था। ट्रक आते ही सुबह चार बजे सुबह ही वो पता नहीं बट गया, ख़त्म हो गया, और वही सिलेंडर आप लेने के लिए जाते एक हज़ार ब्लैक मिलता था। और आज सिलेंडर जो मिल रहा है नौ सौ आठ सौ जो भी मिल रहा है, बीस साल नहीं दोस्तों, तीस साल पहले की बात बोल रहे हैं। तीस साल पहले एक तीस साल पहले एक हज़ार में ब्लैक मिलता था दोस्तों, नहीं जानते तो जान लीजिए। सिलेंडर तीस साल पहले एक हज़ार में ब्लैक मिलता था, चार सौ प्राइस था। और तीस साल बाद अगर नौ सौ में सिलेंडर मिल रहा है तो आप बताइए कि सस्ता है कि महंगा है। उस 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 दलाल से, उस कमीशन खोर से, उस एजेंट से, अमेरिका के दलाल और ये जो विरोधी पार्टियों के जो पैसा लेकर वीडियो बनाया है, उससे पूछिए। जी दोस्तों, एक वीडियो हमने देखा और तब से मेरा दिमाग एकदम ब्लास्ट हो गया है और मैं उसको पहुंचूंगा वहां तक। उससे ये पूछिए कि तीस साल पहले जब कांग्रेस की सरकार थी, डीजल क्या प्राइस था, पेट्रोल क्या प्राइस था और आज क्या है तीस साल बाद। उससे पूछिए कि तीस साल पहले तेरे बाप की क्या आमदनी थी और आज तेरी तेरी आमदनी क्या है। उससे पूछिए कि वो क्या टेलीफोन से कभी ज़िंदगी में बात किया था, ट्रंक कॉल किया था, उससे पूछिए। और ये मो, मोबाइल की जो इंटरनेट जो देख रहा है वो उससे उससे पूछिए कि क्या वो पूछिए उसके टेली कम्युनिकेशन सेक्टर से। और ये सब के सब झूठ और ये फ्रॉड जो है वीडियो बनाकर अपना सिर्फ व्यूअर तैयार करते हैं दोस्तों। कोई भी stock market के चलते सब्जी और नमक महंगा होने वाला नहीं है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। घबराइए नहीं, stock market भारत का दुनिया में नंबर वन होने वाला है।